Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने एक ऐसा टॉपिक लेके आया हूँ जिसकी डिमांड बहुत दिनों से स्टूडेंट्स कर रहे थे, that is last ten months current affairs. और ये होगा बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट Lecture क्योंकि लास्ट टेन मंथ में मैं January 2023 से लेके October 2023 तक की जितनी भी Current Affairs है वो मैं आपके सामने एक सिंगल Lecture में डिस्कस कर दूंगा। Lecture को एंड तक जरूर देखना आप, अगर आपको मार्क्स स्कोर करने हैं अपने एग्जाम में, क्योंकि याद रखिए अगर आपने Current Affairs अभी तक नहीं पढ़ी है और आपके एग्जाम्स हैं, अब आप चाह रहे हैं कोई एक Lecture से आप पूरी Current Affairs पढ़ के चले जाएं, तो ये बेस्ट Lecture होगा क्योंकि सारी चीज़ें यहाँ पर कवर कर दी गई हैं। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं ऐसी कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आपको लास्ट टेन मंथ की Current Affairs में एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगी। ओके, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इंपॉर्टेंट चीज़ है, that is operation Ajay. सीधा क्वेश्चन आएगा, ऑपरेशन अजय किससे रिलेटेड है? क्या देखिएगा, ऑपरेशन अजय जो है ये मिशन जो है वो इंडियन गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है, किस लिए? To evacuate its citizens from Israel. आपको पता होगा इसराइल और गाजा में अभी इश्यूज चल रहे हैं, एक फाइट चल रही है। ओके, जहां पर आपको पता होगा जो हमास है, ठीक है, जो एक मिलिटेंट ग्रुप है गाजा की साइड से, उन्होंने अभी 5000 रॉकेट्स जो हैं वो इसराइल में फायर किए, जिसके वजह से इसराइल और गाजा के बीच में एक तरीके से लड़ाई चल रही है। ओके, और ये गाजा में जो मिलिटेंट ग्रुप हैं, याद रखिएगा उनका नाम है हमास। तो ये क्वेश्चन भी आ सकता है आपके एग्जाम में। और एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट क्या है कि ऑपरेशन अजय हमने कहाँ पर लोगों को इवैक्यूएट किया अपने इंडियन सिटीजन्स को, वो हमने इवैक्यूएट किया फ्रॉम इसराइल। ओके, तो बेसिक आपको याद रखना, बाकी डिटेल्स इसराइल और पैलेस्टीन के कन्फ्लिक्ट्स की अगर आप डिटेल बात करना चाहें तो उसका मैं एक स्पेशल अलग से वीडियो भी बना दूंगा। ओके, चलिए अभी आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट Current Affairs में आते हैं। अभी रिसेंटली हमारे जो प्रेसिडेंट है द्रौपदी मुर्मू जी, उन्होंने दो स्टेट के नए गवर्नर्स अपॉइंट कर दिए हैं। उनके नाम आपको याद रखना है। झारखंड के जो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर थे इनका नाम था रघुबर दास, रघुबर दास याद रखिएगा। सो जो रघुबर दास हैं वो अब क्या हो गए, गवर्नर बन गए हैं कहाँ के, उड़ीसा के। तो याद रखना है उड़ीसा के नए गवर्नर हो गए रघुबर दास, ओके रघुबर दास। और दूसरे जो हैं इंद्रसेना रेड्डी नालू, ओके, ये बन गए हैं गवर्नर कहाँ के, त्रिपुरा के। तो याद रखना है नए नए गवर्नर बन गए दो अभी रिसेंटली स्टेट्स के। बाकी अब और स्टेट्स के गवर्नर्स के नाम जानना चाहते हो तो मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ अपने लेक्चर्स में, आप चाहो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा जहां मैंने प्रीवियस सारे गवर्नर और सीएम के नाम बता रखे हैं। ओके, कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए कि उड़ीसा के सीएम का नाम क्या है और त्रिपुरा के सीएम का नाम क्यों क्या है, क्योंकि दोनों के स्टेट के अभी रिसेंटली गवर्नर चेंज हुए हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023, इंपॉर्टेंट है, रिसेंटली पब्लिश हुआ। इंडिया की रैंकिंग है 125 कंट्रीज में 111, जो बहुत ही पुअर रैंकिंग है। और इसको पब्लिश करता है एनुअल बेसिस में Concern World Wide and Welthungerhilfe जो है वो इसे पब्लिश करता है। इंडिया का जो स्कोर था वो आपका रखना 28.7 स्कोर था आउट ऑफ 100 पॉइंट्स में, इंडिया का 28.7 था। कहने का मतलब अगर याद रखिएगा आपका जीरो स्कोर आता है तो आप बेस्ट स्कोर है, मतलब आपके यहाँ एक भी हंगर नहीं है। और 100 जितना स्कोर बढ़ता जाता है उतना वर्स्ट कंट्री की ओर मूव करते हैं। ऐसे स्टेटमेंट फ्रेम किए जा सकते हैं यूपीएससी से एग्जाम्स में, इसलिए आपको याद रखना है।
और इंडिया की जिस तरह जो रैंकिंग आई है और इंडिया के जो पॉइंट्स हैं उसके अकॉर्डिंग इंडिया सीरियस कैटेगरी में भी आता है। Okay, of course Indian government इसको निगलेक्ट कर रही है कि ये गलत तरीके से उन्होंने फाइंड आउट किया है, बट आपके एग्जाम में पूछ सकते हैं कि इंडिया की रैंकिंग कितनी है, that is 111। Okay, next है अभी रिसेंटली गैंगेटिक डॉल्फिन जो है उसको उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने अपना स्टेट एक्वेटिक एनिमल डिक्लेयर किया है, याद रखिएगा। तो मुझे लगता है रिसेंटली किस स्टेट ने अपना एक्वेटिक एनिमल गैंगेटिक डॉल्फिन बनाया, तो आंसर उत्तर प्रदेश। ओके, और याद रखिएगा वैसे तो नेशनल एक्वेटिक एनिमल भी है 2009 में गैंगेटिक डॉल्फिन को हमने नेशनल एक्वेटिक एनिमल भी डिक्लेयर किया हुआ है। ओके, अब आपको मुझे बताना है अभी रिसेंटली तो उत्तर प्रदेश ने डिक्लेयर किया है, किसी और भी स्टेट का एक्वेटिक एनिमल जो है क्या वो गैंगेटिक डॉल्फिन है? कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कौन से ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ का गैंगेटिक डॉल्फिन जो है वो याद रखिएगा स्टेट एक्वेटिक एनिमल है। अगर ऐसा कोई और स्टेट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताएंगे। ओके, नेक्स्ट आते हैं रिसेंटली नमो भारत न्यूज़ में है। ये नमो भारत क्या है? इंडिया की पहली semi high speed regional rail service. पूछ सकते हैं नमो भारत क्या है, तो याद रखना इंडिया की first semi high speed regional rail service का नाम है नमो भारत, इसका नमो भारत नाम रखा गया है। तो आप देख सकते हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी उसके नमो, वहाँ से आप देखते हैं नरेंद्र मोदी NAMO, तो नमो भारत नाम रखा गया और इसको प्रीवियसली इसका नाम था रैपिड एक्स। ओके, तो एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन आएगा नमो भारत क्या है। ओके, नेक्स्ट आता है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने रिसेंटली इनॉग्रेट किया है first hitech sports training centre for, याद रखिएगा दिव्यांग जन के लिए उन्होंने लॉन्च किया है first hitech sports training centre, और ये अटल बिहारी वाजपेयी जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं उनके नाम पर बनाया गया है और ग्वालियर मध्य प्रदेश में आपको याद रखना है इसको इनॉग्रेट किया गया। तो दिस इज इंपॉर्टेंट क्योंकि कंट्री का पहला है ये, तो पूछ सकते हैं कहाँ इनॉग्रेट किया गया, करेक्ट आंसर ग्वालियर मध्य प्रदेश। ओके, अभी रिसेंटली आप देखेंगे अक्टूबर में कुछ GI Tags मिले। ओके, अक्टूबर मंथ में तो 8 GI टैग अभी रिसेंटली मिले हैं, तो पूछ सकते हैं ये 8 GI टैग किस स्टेट को मिले, अभी रिसेंटली मिले हैं। वैसे पुराने GI टैग्स तो मैं करा चुका हूँ, बट रिसेंट जो अभी GI टैग्स मिले उनको याद रखना आपको। तो अरुणाचल प्रदेश से 3 GI टैग थे, एक था याक चुरपी, याद रखिएगा ये एक तरीके से डेयरी प्रोडक्ट है जो अरुणाचली याक होता है उसका बना हुआ रहता है, बड़ा प्रोटीन में बड़ा रिच होता है, ये खाने का आइटम है, ठीक है, डेयरी प्रोडक्ट है। खमती राइस, याद रखिए अरुणाचल प्रदेश में GI टैग मिला है। टांगसा टेक्सटाइल आप ये भी देख सकते हैं, तीनों को अभी रिसेंटली GI टैग मिला है अरुणाचल प्रदेश से। टोटल मैंने 8 बताया, 3 अरुणाचल प्रदेश से हैं, एक तमिलनाडु से आप देख सकते हैं पाम जागरी, एक तरीके से आप कह सकते हो गुड़ जिसको आप कह सकते हो मीठे में है, ठीक है, जिसको GI टैग मिला है। तमिलनाडु में से उडनगुडी पनन करुपति, ठीक है, पूरा नाम है इसका, है ना, जिसको हम पाम जागरी के नाम से गुड़ जिसको आप कहते हैं नॉर्थ इंडिया में बेसिक, उसको GI टैग मिला है तमिलनाडु से। तो 3 1 4 हो गए। 4 और कहाँ से, जम्मू एंड कश्मीर से 2 हैं, दैट इज याद है कि पशोली पश्मीना जो हैंडमेड पश्मीना क्राफ्ट है जिसको GI टैग मिला है, और कलादी, कलादी एक डोगरा डिश होती है जिसको GI टैग मिला है। तो जम्मू एंड कश्मीर से भी 2 GI टैग मिले हैं, ठीक है। फिर आप देखेंगे उड़ीसा से भी रसबली, रसबली एक डिश है, अगेन स्वीट डिश आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिसको GI टैग मिला है। और गोवा से गोवा कैश्यू नट्स, याद रखिएगा कैश्यू नट्स को GI टैग मिला है। तो एट रिसेंटली GI टैग मिले, पूछ सकते हैं रिसेंटली जो GI टैग्स हैं वो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है वर्ल्ड जूनियर चैंपियनशिप 2023 और ये बैडमिंटन का world junior junior badminton championship है, याद रखिए बैडमिंटन का ये इवेंट। और इंडिया में इस बार याद रखिएगा ये जो इवेंट था ये यूएसए में हुआ और इंडिया की तरफ से आयुष शेट्टी जो है उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। तो इंडिया को एक ही मेडल मिला है, वो है ब्रॉन्ज मेडल, आयुष शेट्टी ने ये मेडल जितवाया है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं इंडिया का, India will unveil the largest statue of B B R Ambedkar outside India, मतलब इंडिया से बाहर सबसे बड़ा बी आर अंबेडकर का स्टेच्यू जो है वो यूएसए में, नॉर्थ अमेरिका में फोर्टीन अक्टूबर को इनॉग्रेट किया गया। कहाँ पर? मारलैंड में, याद रखिए Maryland is a place in USA. Okay, तो पूछ सकते हैं इंडिया से बाहर सबसे बड़ा बी आर अंबेडकर का स्टेच्यू कहाँ है, तो answer would be that is USA. Next है चक्रवात 2023 एक्सरसाइज, चक्रवात एक्सरसाइज 2023 एक annual humanitarian assistance and disaster relief exercise है। बहुत सी कंट्री पार्टिसिपेट करती हैं इसमें, करीबन एट कंट्री से पार्टिसिपेट किया और गोवा में ये एक्सरसाइज हुई है, आपको याद रखना है। ऑफकोर्स इंडिया के साथ कोई एक कंट्री नहीं, बहुत सारी कंट्रीज है, सारी कंट्रीज के नाम नहीं याद रखते हैं, बट याद रखिए थ्री डे इवेंट था जो कि मैंने आपको बताया इंडियन नेवी ने ऑर्गेनाइज किया था और गोवा में ये इवेंट हुआ। इंडिया की सारी आर्म फोर्सेज, डिजास्टर की भी कुछ फोर्सेज वगैरह, बहुत लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया हुआ था। ओके, तो गोवा में ये भी रिसेंटली इवेंट हुआ था। पूछ सकते हैं चक्रवात 2023 कहाँ हुआ ये एक्सरसाइज, तो answer would be Goa. Okay, next देखिए बहुत न्यूज़ में कास्ट बेस्ड सेंसस आपने सुना होगा। अब रिसेंटली बिहार ने कास्ट बेस्ड सेंसस कराया, अब राजस्थान कह रहा है हम भी कास्ट बेस्ड सेंसस कराएंगे। तो आप लोग सोच रहे होंगे कास्ट बेस्ड सेंसस जो है, सेंसस तो हमने पढ़ा था ये यूनियन लिस्ट में आता है, आपको पता होगा कि सेंसस जो है यूनियन लिस्ट में आता है, एंट्री 869 में, सेवन शेड्यूल में, it's comes under union list. तो फिर ये स्टेट कैसे सेंसस करा रहे हैं? इवन सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी सुप्रीम कोर्ट में बोला है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ही सिर्फ सेंसस करा सकती है, चाहे वो कोई भी सेंसस हो, कास्ट बेस्ड सेंसस भी सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट ही कराएगी अगर उसे कराना हो तो। स्टेट करा रही है जो कि गलत है, ऐसा सेंटर ने सुप्रीम कोर्ट को बोला है, जो बिहार ने अभी रिसेंटली कास्ट बेस्ड सर्वे करवाया है। अब देखते हैं सुप्रीम कोर्ट क्या बोलती है, बट जल्दबाजी में लोग जो सोच रहे हैं कि सेंसस जो है वो स्टेट का सब्जेक्ट होगा, क्योंकि हम देख रहे हैं कास्ट बेस्ड सेंसस बिहार ने कराया, तो कंफ्यूज नहीं होना है, सेंसस जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का ही सब्जेक्ट है। ओके, अब देखते हैं सुप्रीम कोर्ट क्या बोलता है इस पर। नेक्स्ट है इंडिया री इलेक्ट हो गया प्रेसिडेंट किस चीज़ का? Asia Pacific Institute for Broadcasting Development, that is AIBD का इंडिया वापस आपका री इलेक्ट प्रेसिडेंट हो गया है और थर्ड कंसेक्यूटिव टाइम इंडिया इसका प्रेसिडेंट बना है। तो पूछ सकते हैं रिसेंटली थर्ड टाइम इंडिया किसका प्रेसिडेंट बना है, तो आंसर रखना है AIBD। ओके, नेक्स्ट है अब रिसेंटली उम्मीद, उम्मीद क्या है, ये गाइडलाइंस है, फुल फॉर्म बता देता हूँ, understand, motivate, manage, empathise, empower and develop. ठीक है, ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने आपको याद रखना है ये गाइडलाइंस इशू की है, उम्मीद गाइडलाइंस जिसको हम कह रहे हैं, जिससे कि जो स्टूडेंट्स के सुसाइड्स होते हैं स्कूल्स में वो कम हो सके, उसके लिए गाइडलाइंस इशू की है। तो पूछ सकते हैं उम्मीद किसके लिए है, तो याद रखिएगा रिसेंटली उम्मीद गाइडलाइंस है फॉर जो सुसाइड स्कूल्स में हो रहे हैं उनको रोकने के लिए गाइडलाइंस बनाई गई हैं। ओके, नेक्स्ट पूछ सकते हैं कौन से स्टेट ने रिसेंटली गवर्नमेंट जॉब में वुमेन का रिजर्वेशन जो है वो 35% कर दिया है, तो वो है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट। याद रखना आपको मध्य प्रदेश में इलेक्शंस भी है जिसके साथ देख रहे हैं वुमेन्स के लिए बहुत सारी स्कीम मध्य प्रदेश में लॉन्च हो रही है। ओके, नेक्स्ट एसबीआई के जो चेयरमैन है उनका टेन्योर जो एक्सटेंड कर दिया गया। एसबीआई बहुत इंपॉर्टेंट बैंक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, इनका नाम है दिनेश कालरा। तो पूछ सकते हैं रिसेंटली किसका, कौन अभी आ, स्टेट बैंक का चेयरमैन है, तो आपको नाम याद रखना है क्योंकि 2024 तक यही रहेंगे। ओके, नेक्स्ट है प्रोफेसर ज्योति गुप्ता, आप देख रहे हैं ज्योति गुप्ता, ये अभी रिसेंटली इनको अवार्ड मिला है, कौन सा, that is Spino Spinoza prize, याद रखिएगा क्लाइमेट चेंज के लिए, जो सॉरी क्लाइमेट वर्क के लिए इन्होंने स्पिनोजा प्राइज जीता है क्लाइमेट वर्क के लिए। डच का बहुत बड़ा प्राइज है। ये सेरेमनी नीदरलैंड्स में हुई और जहां पर डॉक्टर गुप्ता को ये अवार्ड मिला है for for her work for the climate change, जो क्लाइमेट चेंज के लिए उन्होंने वर्क किया है उसके लिए उनको ये अवार्ड दिया गया है। तो पूछ सकते हैं रिसेंटली अवार्ड किसको मिला है। ओके, नेक्स्ट है आप देख सकते हैं एक इंपॉर्टेंट सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटी है जो तेलंगाना में बनाई जा रही है, जिसका नाम आप देख सकते हैं समाका सराका। ठीक है, समाका सराका बड़े इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी हैं, एक तरीके से गॉड हुआ करते रहे ट्राइबल्स के, जिन्होंने फाइट किया था ककटिया के जो ऑपरेशन हुआ करते थे, अब ककटिया रूलर्स थे उनका जो ऑपरेशन था उसके अगेंस्ट उन्होंने फाइट किया था। इन्हीं के नाम पर एक सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटी जो है वो तेलंगाना में स्टैब्लिश की जा रही है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसका अप्रूवल भी दे दिया है। ओके, कैबिनेट ने रिसेंटली अप्रूवल भी दिया है। तो पूछ सकते हैं ये यूनिवर्सिटी कहाँ स्टैब्लिश की जा रही है, तो आंसर भी Telangana. Okay, next this is very important, India का पहला सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक जिसका नाम रखा गया है हेल्थ वे, ये कहाँ पर बनाया जा रहा है? ये बनाया जा रहा है हैदराबाद में। कहाँ पर? हैदराबाद में। हैदराबाद आप सबको पता है, that is at Telangana. Okay, next है संप्रीति 2023, ये एक इंपॉर्टेंट मिलिट्री एक्सरसाइज है बिटवीन इंडिया एंड बांग्लादेश। और संप्रीति 2023 मिलिट्री एक्सरसाइज जो इस बार हुई है इंडिया बांग्लादेश की, वो थर्ड अक्टूबर को आप देख रहे हैं एक्सरसाइज हुई है। और कहाँ हुई है? मेघालय में, उमरोई में। याद रखिए उमरोई में ये एक्सरसाइज कंडक्ट की गई है। ओके, नेक्स्ट है रिसेंटली ईरानी ट्रॉफी, ईरानी कप जो एक क्रिकेट का टूर्नामेंट है, अभी रिसेंटली इसका मैच हुआ और रेस्ट ऑफ द इंडिया ने इस टूर्नामेंट को, ईरानी कप को जीत लिया है। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए ईरानी कप को जो जीता है किन्होंने, that is rest of India ने किसके अगेंस्ट उन्होंने ये ट्रॉफी जो है वो जीती है, ये आप मुझे बताएंगे, मतलब रनर अप कौन रहा है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ओके, नेक्स्ट है अभी रिसेंटली जनरल रघु श्रीनिवासन जो है वो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के रिसेंटली क्या अपॉइंट हुए हैं, याद रखिएगा चीफ अपॉइंट हुए हैं, तो पूछ सकते हैं बीआरओ के चीफ कौन अपॉइंट हुए हैं, you have to learn the name. Okay, next recently Maldives जो है उसके रिसेंटली प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं मोहम्मद मुइजू, याद रखिए मोहम्मद मुइजू जो है वो मालदीव्स के प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं। ठीक है, कमेंट बॉक्स में मुझे मालदीव्स की कैपिटल आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, नेक्स्ट है के एन शांता कुमार, ये कौन है? के एन शांता कुमार ये कौन है? ये हैं chairman of board of directors of Press Trust of India. तो पीटीआई के चेयरमैन अपॉइंट हुए, उनका नाम है के एन शांता कुमार। तो पूछ सकते हैं कि कौन अपॉइंट हुए, तो आपको याद रखना है के एन शांता कुमार जो है वो अपॉइंट हुए हैं। ओके, नेक्स्ट बात करता हूँ मैं, अ, सेकेंड October की। आपको पता होगा सेकेंड October को गांधी जयंती सेलिब्रेट करते हैं। लाल बहादुर शास्त्री का भी उस दिन बर्थडे होता है। तो अभी recently one fifty fourth birth anniversary celebrate की गई महात्मा गांधी की। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए महात्मा गांधी का बर्थ किस ईयर में हुआ था, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, नेक्स्ट है नेशनल, अ, टर्मरिक बोर्ड। टर्मरिक मतलब, अ, हेल्दी, आपने I think हल्दी सुना होगा नॉर्थ इंडिया में। रिसेंटली टर्मरिक बोर्ड बनाया गया है और, अ, मैं आपको बता दूं इंडिया जो है वो लीडिंग प्रोड्यूसर भी और एक्सपोर्टर भी है किसका, टर्मरिक का इन द वर्ल्ड में। और सबसे ज़्यादा टर्मरिक का प्रोडक्शन और इवन, अ, प्रोडक्शन और एरिया सबसे ज़्यादा किस स्टेट में है, तो आंध्र प्रदेश जो है वो रैंक वन पे आता है। और इंडिया वैसे ही मैंने बताया टर्मरिक में प्रोडक्शन में भी और एक्सपोर्ट में दोनों में ही रैंक वन पर है। और रिसेंटली नेशनल टर्मरिक बोर्ड भी स्टैब्लिश किया गया है। ओके, नेक्स्ट है same sex marriage. Indian Supreme Court आपको पता होगा रिसेंटली उन्होंने बोला है कि, अ, सेम सेक्स मैरिज लीगल नहीं है इंडिया में। ओके, और उन्होंने एक तरीके से झटका लगाया कि इसको L G B T Q rights जो हैं उनको ये एक बहुत बड़ा शॉकिंग, अ, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई कि same sex marriage is not allowed in India. Okay, आप मुझे L B, L G B T Q जो है इसका फुल फॉर्म जो है या मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि एल जी बी टी क्यू का फुल फॉर्म क्या है। देखते हैं कौन-कौन लोग, अ, इस पर निगाहें बनाए हुए हैं जिनको पता भी है, आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। Iron beam missile defence system, ये पूछ सकते हैं डिफाइन, ये डिफेंस सिस्टम जो है वो किस कंट्री का है। ये डिफेंस सिस्टम है इसराइल का, इंपॉर्टेंट डिफेंस सिस्टम है। और ये एक तरीके से बनाया गया है कि अगर कोई भी इसराइल पर अटैक करता है तो उस टाइम पे ये डिफेंस सिस्टम अलर्ट हो जाएगा और उन रॉकेट्स को, मिसाइल को एक तरीके से जो इसराइल में गिरने वाली उससे पहले उसको डिस्ट्रॉय कर देगा। ओके, और ये रॉकेट्स को, आर्टरीज को, मोटर बॉम्ब्स को, इवन यूएवी, यूएवीज को भी इंटरप्ट करके, याद रखिएगा, उस पर्टिकुलर एरिया को प्रोटेक्ट कर सकता है। ये डिफेंस सिस्टम आपको याद रखिएगा इसराइल का भी रिसेंटली फेल हो गया और आपने देखा किस तरह इसराइल में 5000 रॉकेट्स जो है जिसका अटैक हुआ और इसराइल को इतने लॉस देखने को मिला। ओके, और इसका रेंज जो है वो अप टू 7 किलोमीटर तक की रेंज है इसकी। ओके, अभी रिसेंटली न्यूज़ में तो पूछ सकते हैं डिफेंस सिस्टम किसका है, तो answer would be Israel. Okay, next है operation Al that is Aqsa flood. याद रखिए अल अस्का फ्लड, ये पूछ सकते हैं ये ऑपरेशन क्या है। ये ऑपरेशन हमास का था जिसमें हमास ने 5000 रॉकेट्स जो हैं वो इसराइल में फायर किए, जिससे इसराइल को बहुत लॉस हुआ। फिर फाइनली इसराइल ने भी ये आर्म्ड मिलिटेंट जो हमास है, जो पैलेस्टीनियन, पैलेस्टीनियन का सपोर्ट करते हैं, उन पर उन्होंने भी अटैक कर दिया। तो of course there are lots of life, दोनों जगह ही लाइफ का लॉस हो रहा है, चाहे वो गाजा हो चाहे वो इसराइल हो। बट आपको याद रखना है, क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं कि ये जो ऑपरेशन फ्लड था जो मैंने बताया आपको, ये ऑपरेशन जो है वो किस का, किसकी तरफ से था, तो आपको याद रखना हमास की तरफ से। ओके, नेक्स्ट है स्वामीनारायण अक्षरधाम, ये एक इंपॉर्टेंट टेम्पल है जो कि यूएसए का, याद रखिएगा, लार्जेस्ट हिंदू टेम्पल बन गया है और अभी इसकी ओपनिंग भी हुई है और आपका न्यू जर्सी में टेम्पल लोकेटेड है। तो पूछ सकते हैं अभी रिसेंटली टेम्पल कहाँ बनाया गया, तो answer would be what, that is USA. ठीक है, नेक्स्ट है हैदराबाद जो है वो सेकेंड एडिशन ई प्रिक्स जो 2024 में होने वाला है वो हैदराबाद में होगा, दैट इज तेलंगाना, और ये इवेंट होने वाला है टेंथ फरवरी 2024 में। Okay, next this is important, prime minister ने ट्वीट किया है इस पर, गुजरात का जो दोरदा गांव है, इसको United Nation World Trade Organization ने, सॉरी वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन ने बेस्ट टूरिज्म विलेज 2023 डिक्लेयर किया गया है। तो ये क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा, बेस्ट टूरिज्म विलेज किसको डिक्लेयर किया गया, तो गुजरात की विलेज है। ओके, नेक्स्ट है वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स, यूनेस्को की दो world heritage sites recently declare हुई हैं। अब total world heritage sites UNESCO की इंडिया में 42 हो गई हैं। फोर्टी फर्स्ट जो हुई है वो शांति निकेतन डिक्लेयर हुई है जो कि वेस्ट बंगाल में है, और होसला टेम्पल जो कि कर्नाटका में है वो फोर्टी सेकेंड बने हैं। तो आप देख सकते हैं फोर्टी वन और फोर्टी सेकेंड दो world heritage sites recently declare की गई हैं। ओके, नेक्स्ट है, अगर मैं अब आपको बताऊंगा ओल्ड पार्लियामेंट और New Parliament में डिफरेंस नहीं पता है तो मैंने इस पर एक Lecture बना रखा है ओल्ड पार्लियामेंट और New Parliament पे, आप जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है। जब हम नए पार्लियामेंट में शिफ्ट हुए तो प्राइम मिनिस्टर ने बोला जो ओल्ड पार्लियामेंट है उसका नाम अब रखा जाएगा क्या, संविधान सदन। तो पूछ सकते हैं ओल्ड पार्लियामेंट का नाम क्या हो गया, तो आंसर वो भी संविधान सदन। ओके, नेक्स्ट रिसेंटली आपको बताओ वुमेन रिजर्वेशन बिल जो है वो पास हो चुका है। इसके पास होते ही हंड्रेड सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हो गया है इंडिया में, और ये बिल जो है वो 33% रिजर्वेशन देता है। किसको रिजर्वेशन देता है? वुमेन्स को इन लोकसभा एंड विधानसभा, मतलब Lok Sabha and state legislative assembly में 33% का रिजर्वेशन जो है वो ये बिल प्रोवाइड करता है। ओके, नेक्स्ट है यशोभूमि, पूछ सकते हैं यशोभूमि कहाँ है? यशोभूमि दिल्ली में लोकेटेड है। प्राइम मिनिस्टर रिसेंटली इनॉग्रेट भी किया। ये है क्या? ये इंडिया का इंटरनेशनल कन्वेंशन एंड एक्सपो सेंटर है, ऑफकोर्स जहाँ पर कॉन्फ्रेंस वगैरह हो सकती है, मीटिंग्स वगैरह हो सकती है, और इसका नाम रखा गया है यशोभूमि। एयरपोर्ट से बहुत पास है और प्राइम मिनिस्टर ने इसको रिसेंटली इनॉग्रेट भी किया है। ओके, नेक्स्ट है इंडिया की पहली एयरबस सी, जिसका नाम है सी टू नाइन्टी फाइव, इसको याद है कि पार्टनरशिप में बनाया गया है जिसमें यूरोपियन एविएशन लीडर एयरबस है, उसके साथ साथ टाटा ग्रुप ने मिलके इंडिया को पहला एयरबस सी टू नाइन्टी फाइव इंडिया को मिल गया है। Okay, next G twenty summit, आपको पता होगा अगर समिट्स की मैं बात करूँ तो इन पिछले टेन मंथ्स में जो सबसे ज़्यादा न्यूज़ में रही है समिट वो है G20 Summit 2023 जो कि न्यू दिल्ली में हुई। आप कह रहे हो सर ये तो बहुत बड़ा टॉपिक है G twenty summit, of course बहुत बड़ा टॉपिक है। इसलिए मैंने जी ट्वेंटी समिट जो लेटेस्ट हुई है उसके बारे में सब कुछ एक डिटेल Lecture मैंने बना रखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पता होगा इस बार की जी ट्वेंटी समिट इंडिया में हुई और अगली जी ट्वेंटी समिट जो होगी ट्वेंटी ट्वेंटी फोर की वो ब्राज़ील में होगी। और आपको पता होगा ये समिट इंडिया में जब हुई ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में, ये हुई है इंडिया के एक प्लेस में, दैट इज एट दिल्ली, जहाँ पे हुई इसका नाम था भारत मंडपम, एक इंटरनेशनल एग्जीबिशन कन्वेंशन सेंटर था जहाँ पर ये समिट हुई। नाइन टेन सितंबर में समिट हुई न्यू दिल्ली में, आपको याद रखना है, है ना। और ये एटीन्थ मीटिंग थी, अब जो नाइनटीन्थ होने वाली है वो आपका रखना ब्राज़ील में होने वाली है, ठीक है। इसके हम डिटेल्स अगर आप देखेंगे समिट में क्या आउटकम थे इसके बारे में डिटेल्स आप चाहें तो मेरा Lecture देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहाँ पर जाकर जी ट्वेंटी के आप डिटेल देख सकते हैं। बट की पॉइंट ये था, जी ट्वेंटी में एक नया मेंबर ऐड हो गया, एक नया ग्रुप ऐड हो गया एक तरीके से, अफ्रीकन यूनियन, ओके, जिसमें 55 मेंबर्स हैं, जिसका हेडक्वार्टर अदीस अबाबा इथोपिया में है। और ये अब इंडिया, याद रखिएगा, ये अब जी ट्वेंटी का पार्ट हो गया है। तो एटीन समिट में जी ट्वेंटी का पार्ट हुआ है, याद रखना आपको, that is African Union. Okay, नेक्स्ट, इसी G20 Summit में आप देखेंगे वर्ल्ड का टॉलेस्ट नटराजा का स्टेचू जो है वो G20 Summit के वेन्यू में बनाया गया था। आप ये देख सकते हैं, दैट इज 28, याद रखिए 28 फीट का ये नटराजा थे। 22 फीट का एक तरीके से इनकी हाइट थी स्टेचू की, और करीबन 6 फीट का जो पेडेस्ट्रियल था जिस पर ये पूरे रखा गया था। कुछ लोग कहेंगे सर 28 फीट का ही हम 27 देख रहे हैं, कहीं 29 देख रहे हैं। यार मैंने ऑल इंडिया रेडियो से कवर किया है, तो ऑल इंडिया रेडियो को हमें प्रेफर करना चाहिए, तो उसमें 28 फीट लिखा हुआ है। ओके, नेक्स्ट है आरोग्य मैत्री क्यूब। पूछ सकते हैं ये क्या है आरोग्य मैत्री क्यूब? यार कि वर्ल्ड का पहला पोर्टेबल डिजास्टर हॉस्पिटल बनाया गया, जो ऑफकोर्स डिजास्टर वगैरह एरियाज में अगर हॉस्पिटल्स, तो वहाँ पर जैसे मान लो कोई डिजास्टर आ गया तो आपको कुछ मेडिसिन पहुँचानी है, तो ड्रोन का यूज़ करके आरोग्य मैत्री क्यूब जो बनाया गया है उससे आप डिजास्टर की जो इंपॉर्टेंट मेडिसिन से रिलेटेड चीज़ें वो प्रोवाइड कर सकते हैं। इसका नाम है आरोग्य मैत्री क्यूब, आप यहाँ पर देख भी सकते हैं उसको। ओके, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है एनसीईआरटी को डीम्ड यूनिवर्सिटी का स्टेटस मिल गया। पूछ सकते हैं रिसेंटली किसको डीम्ड यूनिवर्सिटी का स्टेटस मिला है, तो करेक्ट आंसर है एनसीईआरटी। ओके, नेक्स्ट है इंडिया का largest home built nuclear plant जो है कहाँ पर बनाया गया है, कहाँ पर इसका ऑपरेशन स्टार्ट हुआ है, तो वो है याद रखिए 700 मेगावाट न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है जो ककरापारा गुजरात में है, और यहाँ पर ये largest home built nuclear power plant बन गया है और जो कि गुजरात में लोकेटेड है। ठीक है, तो होम बिल्ड हो गया, तो this is a great thing, indigenously build है। ओके, नेक्स्ट है वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट प्लेटफॉर्म, ये इंपॉर्टेंट है, पूछ सकते हैं कहाँ है, तो श्री सिद्धारूढ़ा स्वामी जी हुबली स्टेशन जो कर्नाटका में है, that is a world longest railway platform. Okay, next है अंजी खाद ब्रिज। ये ब्रिज बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अंजी रिवर पर ये सिचुएटेड है। अंजी रिवर जो ट्रिब्यूटरी है चिनाब रिवर पर, जम्मू एंड कश्मीर में ब्रिज है, और ये इंडिया का पहला केबल्ड स्टेट रेलवे ब्रिज है, याद रखिएगा। और ये बहुत न्यूज़ में भी है, क्वेश्चन आने के चांसेस इसके थोड़े ज़्यादा हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं, देख सकते हैं आप यहाँ पर एक साइक्लोन लिखा हुआ, साइक्लोन का नाम इंपॉर्टेंट है, जरा पढ़िए आप क्या साइक्लोन लिखा है, साइक्लोन बिपरजॉय। ओके, रिसेंटली साइक्लोन बिपरजॉय है वो अरेबियन सी में आता है। अरेबियन सी आपको पता होगा इस साइड में है, जिसका इंपैक्ट आपने देखा होगा गुजरात और राजस्थान में देखने को मिला इस साइक्लोन का। इस साइक्लोन का बी से साइक्लोन, बी से नाम है बिपरजॉय, उसका नाम भी बांग्लादेश ने रखा है, और आपको याद रखना है इसका इंपैक्ट बहुत ज़्यादा गुजरात और राजस्थान में देखने को मिला। ओके, नाम किसने दिया, that is Bangladesh. Okay, prime minister ने इनॉग्रेट किया एशिया का लार्जेस्ट हेलीकॉप्टर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी, ठीक है, जिसका नाम आपको याद रखना है, आ, क्या कहाँ पर है ये, कर्नाटका में है, और ये कहाँ पर है, that is Tumakuru. Tumakuru Karnataka में जगह है जहाँ पर एशिया का लार्जेस्ट हेलीकॉप्टर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी बन रही है। ओके, तो डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कहाँ बन रही है, आपको करेक्ट आंसर बताना पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट है निसार मिशन, ये January 2024 में लॉन्च होगा, जो इसकी डेट है। अर्थ का ऑब्जर्विंग सैटेलाइट मिशन है और इसको इंडिया और मतलब इसरो और नासा जो मिलके बना रहे हैं, फुल फॉर्म भी आप देख सकते हो, NASA ISRO synthetic aperture radar, ये निसार मिशन का, निसार का फुल फॉर्म है। तो पूछ सकते हैं किन दो कंट्रीज मिलकर बनाई, तो इंडिया और यूएसए। ओके, नेक्स्ट है एक रिसेंटली जूस मिशन लॉन्च हुआ है, पूछ सकते हैं जूस किसके लिए है, तो यार कि जैसे जूस जैसे जुपिटर, तो जुपिटर फुल फॉर्म है जूस का, Jupiter icy moon explorer mission, जहां पर जाकर ये लाइव सर्च करेगा जुपिटर के जो मून्स हैं उन पर ही लाइव सर्च करेगा। और ये मिशन किसका, नासा का नहीं है, मिशन है यूरोपियन स्पेस एजेंसी का। ओके, नेक्स्ट है स्पोर्ट्स की कुछ बात करते हैं। दुरंत कप 2023 हुआ, इसको जीता किसने? इसको जीता है मोहन बागवन सुपर जाइंट्स ने और इन्होंने हरा दिया है ईस्ट बंगाल को। और ये दुरंत कप फाइनल जो है वो मोहन बागवन सुपर जाइंट्स ने जीत लिया है। वन थर्टी सेकेंड एडिशन ये इवेंट हो रहा था। ओके, नेक्स्ट है एशिया कप 2023 क्रिकेट का टूर्नामेंट है। ये टूर्नामेंट जीत लिया इंडिया ने, इंडिया ने श्रीलंका को हरा दिया है। मैन ऑफ द मैच बने हैं मोहम्मद सिराज और मैन ऑफ द टूर्नामेंट बने थे कुलदीप यादव। ओके, और आपको पता हो अभी वर्ल्ड कप भी चल रहा है, क्रिकेट का वर्ल्ड कप चल रहा है, तो जब क्रिकेट का वर्ल्ड कप कंप्लीट हो जाएगा तब मैं उस पर भी एक वीडियो डिटेल पे आपके लिए बना दूंगा। ओके, आगे बात करते हैं वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 जो कि बुदापेस्ट हंगरी में हुई। इंडिया में इंडिया ने सिर्फ एक ही मेडल जीता है, याद रखिएगा, वो भी गोल्ड जीता है। और वो गोल्ड मेडल इंडिया को जीता है किसने? नीरज चोपड़ा ने। नीरज चोपड़ा ने 88.17 मीटर का जैवलिन थ्रो फेंका जिस पर उनको गोल्ड मेडल मिला है। और इंडिया को पहली बार एथलेटिक चैंपियनशिप में गोल्ड मिला है और वो गोल्ड दिलाने वाले नीरज चोपड़ा है। ओके, नेक्स्ट है रणजी ट्रॉफी 2023 जो कि क्रिकेट टूर्नामेंट है। सौराष्ट्र जो है वो चैंपियन बना है, रनर अप जो रहा है वो बंगाल रहा है। ठीक है, नेक्स्ट अभी रिसेंटली हॉकी का वर्ल्ड कप हुआ है 2023 जो इंडिया में हो रहा था, भुवनेश्वर राउरकेला में, आप देखा होगा उड़ीसा में मेजर इवेंट्स हुए। इसको जीता है जर्मनी ने, जर्मनी का थर्ड टाइटल था, फिफ्टींथ एडिशन का मेंस का हॉकी वर्ल्ड कप हो रहा था और जो रनर अप था वो था बेल्जियम। ओके, नेक्स्ट है इंडिया ने टाइटल इंडिया ने जीत लिया है क्या? That is Asian kabaddi championship 2023 और इंडिया ने फाइनली हराया, फाइनल में हराया ईरान को। और ये हो रहा था, टूर्नामेंट हो रहा था बुसन साउथ कोरिया में। ओके, नेक्स्ट बात करूं ऑस्ट्रेलिया का विक्टोरिया स्टेट जो उसने मना कर दिया है कि वो अब कॉमनवेल्थ गेम्स जो 2026 है उसको होस्ट नहीं करेगा। ओके, अब देखते हैं नेक्स्ट कौन इसे होस्ट करता है। ओके, नेक्स्ट ये दो पर्सनालिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, बैडमिंटन के बहुत फेमस पर्सनालिटी हैं, सात्विक और चिराग। अभी इन्होंने आपको पता होगा नाइनटीन्थ एशियन गेम्स हुए थे उसमें भी इन्होंने गोल्ड जीत लिया है, तो बड़े न्यूज़ में रहते हैं। गोल्ड जीतने से पहले इन्होंने याद रखिएगा Swiss Open, Asian championship, Indonesian Open, Korean Open, इन सब में गोल्ड इन्होंने जीता है। तो पिछले टेन मंथ्स में आप देखेंगे ये दोनों पर्सनालिटी मैं इमेज दिखाता हूँ, बहुत न्यूज़ में है, हमेशा डबल्स खेलते हैं और ये लोग गोल्ड जीतते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात करता हूँ मैं S A double F championship, that is South Asian Football Federation championship. India ने जीत लिया, इंडिया ने कुवैत को फाइनल हरा दिया है। दो ग्रुप थे और आप देख सकते हैं दोनों ग्रुप के मैंने टीम्स लिख रखी हैं और इंडिया ने फाइनल जीत लिया है। ओके, नेक्स्ट है ग्रैंड स्लैम टेनिस का जो टूर्नामेंट है 2023, आपको याद रखना इसमें चार इवेंट होते हैं, Australian Open, French Open, Wimbledon और यूएस ओपन। चारों इवेंट हो चुके हैं। याद करेंगे तरीका, मेन सिंगल जो है देखो सारे एक ही लड़के ने जीते, सिर्फ एक को छोड़ के। नोवाक जोकोविच ने ऑस्ट्रेलियन ओपन भी जीता है, फ्रेंच ओपन भी जीता है और यूएस ओपन भी जीता है। बस एक याद रखिए विंबलडन जो है कार्लोस अल्कराज जो स्पेन से बिलोंग करता है उसने जीता है, बाकी सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने सारे जीते हैं। But women's as usual difficult होती है याद करने में, सारी अलग अलग लोगों ने जीता है। ठीक है, ऑस्ट्रेलियन सबसे लेके करके स्टार्ट करते हैं। ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता है किसने? देख सकते हैं अरियांका सबलेंका ने, जो कि बेल बेलगरस से सॉरी बेलारूस से हैं। नेक्स्ट जो है फ्रेंच ओपन एगा स्वातिक ने जीता जो कि पोलैंड से हैं। मार्केटा वॉन्ड्रोसोवा जो है उन्होंने जीता है विम्बलडन जो कि चेक रिपब्लिक से हैं। और कोको गॉफ जो यूएसए से बिलोंग करती है उन्होंने जीता है यूएस ओपन, यूएस से बिलोंग करी इसलिए यूएस ओपन जीता है, ट्रिक बना सकते हो।
और ऑस्ट्रेलियन ओपन याद रखिएगा और यूएस ओपन दोनों ही हार्ड कोर्ट में खेले जाते हैं, जबकि फ्रेंच ओपन क्ले में और विमेल्डन ग्रास कोर्ट में खेला जाता है। इस पर क्वेश्चन डन मानो एग्जाम में आएगा, इसलिए इसको गो थ्रू करके जरूर जाना। Okay, next chess world cup 2023 जो कि बाकू अजरबैजान में हुआ और जो मैग्नस कार्लसन है जो कि नॉर्वे से बिलोंग करते हैं, उन्होंने हमारे आर प्रज्ञानंद को फाइनल हरा दिया है और उन्होंने चेस का वर्ल्ड कप 2023 जो है वो जीत लिया है। ओके, नेक्स्ट है वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप 2023। ये चैंपियनशिप हो रही थी जर्मनी बर्लिन में और जुलाई अगस्त में ये इवेंट हो रहा था। इंडिया ने इस मेडल टैली को यानी कि टॉप किया। इंडिया के टोटल चार मेडल थे, थ्री गोल्ड और वन ब्रॉन्ज। इतने मेडल किसी के नहीं थे, तो इंडिया ने टॉप किया है आर्चरी में। और ये पर्सनालिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछ सकता है अदिति स्वामी के बारे में, क्योंकि she became the first India ever individual gold medalist, मतलब किसी इंडिविजुअल इवेंट में गोल्ड जीतने वाली आर्चरी में वर्ल्ड चैंपियनशिप में पहली वुमेन बनी, इसका नाम है अदिति स्वामी। तो क्वेश्चन आएगा अदिति स्वामी किस स्पोर्ट से बिलोंग करती है, आंसर भी आर्चरी। ओके, नेक्स्ट है फीफा वुमेन्स वर्ल्ड कप हुआ 2023 में, होस्ट करा था ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड दोनों। जुलाई अगस्त में इवेंट हुआ, स्पेन ने इंग्लैंड को हरा दिया। स्पेन ने याद रखिएगा वुमेन्स का फीफा वर्ल्ड कप जीत लिया है, तो एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में ये चैंपियनशिप हो रही है, यानी हो चुकी है, कोपेनहेगन डेनमार्क में हुई और इंडिया ने इसमें एक ही मेडल जीता है और वो हमें H S Prannoy bronze medal जिन्होंने हमको इस पर जीता है। ओके, तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट स्क्वैश वर्ल्ड कप 2023 हुआ जो कि चेन्नई तमिलनाडु में हुआ और इजिप्ट ने, आपको याद रखना है, वर्ल्ड स्क्वैश चैंपियनशिप जीत ली है और इन्होंने हराया है मलेशिया को। किसको हराया है? मलेशिया को। तो इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया में इवेंट हो रहा था। अभी आप देखेंगे अक्टूबर नवंबर में, मतलब अक्टूबर से स्टार्ट होगा, ये नवंबर तक इवेंट चलेगा। नेशनल गेम्स जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो इस पर वीडियो बना दूंगा, अभी तो चल, चालू भी नहीं हुआ, चालू होगा और फिर फाइनली कंप्लीट भी होगा, उस पर डिस्कस करेंगे जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो ठीक है। नेशनल गेम्स 2023 37th एडिशन होने वाला है जो कि गोवा में हो रहा है। गोवा से बिलोंग करते हो आप या गोवा जा रहे हो तो इस नेशनल गेम्स को जरूर एंजॉय कर सकते हो अगर आप अक्टूबर नवंबर के टाइम पर जा रहे हो तो। ओके, मैस्कॉट इसका मोगा है जिसको आप इंडियन बिसन भी कहते हैं, याद रखना है आपको, ठीक है। और ये कहाँ हो रहा है? गोवा में नेशनल गेम्स 2023 हो रहा है जो थर्टी सेवेंथ एडिशन है। ओके, नेक्स्ट है के आई आई टी ने होस्ट किया है फर्स्ट जनजातीय खेल महोत्सव, ठीक है। तो आपसे पूछा सकता है कि के आई टी फर्स्ट जनजातीय खेल महोत्सव कहाँ ऑर्गेनाइज किया गया है, तो ये कलिंगा यूनिवर्सिटी जो उड़ीसा में, वहाँ पर ये ऑर्गेनाइज किया गया है। ओके, नेक्स्ट अभी रिसेंटली आईसीसी का वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप हुआ, इंडिया ऑस्ट्रेलिया का फाइनल था और जिसको ऑस्ट्रेलिया ने फाइनल को जीत लिया है, ठीक है, इंडिया हार गई final. Next third Khelo India university games 2023, ये कहाँ हुआ? ये हुआ उत्तर प्रदेश में और पंजाब ने सबसे ज़्यादा मेडल्स जीते हैं इस खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स में, 26 गोल्ड, 17 सिल्वर और 26 ब्रॉन्ज। इस खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स जो हुआ इसमें जो मैस्कॉट था वो जीतू था, जो कि एक स्वैम डियर है, बारह सिंगा है और ये स्टेट एनिमल भी उत्तर प्रदेश का, ये इस बार का मैस्कॉट था। ओके, नेक्स्ट आईपीएल 2023, आपको पता होगा चेन्नई सुपर किंग्स है आईपीएल 2023 का फाइनल जीत लिया है। उन्होंने गुजरात टाइटंस को हराया फाइनल में और सीएसके का फिफ्थ टाइटल था, जिसमें आपको याद रखना है शुभमन गिल जो हैं वो ऑरेंज कैप उनको मिली सबसे ज़्यादा रन्स बनाने के लिए, और जो आपके मोहम्मद शमी थे इनको और पर्पल कैप मिली for taking maximum wickets. Okay, next बात करो वुमेन्स प्रीमियर लीग 2023, इसको मुंबई इंडियंस ने जीता वुमेन्स वाला। रनर अप जो था वो दिल्ली कैपिटल्स था। Okay, Santosh trophy football tournament है, कर्नाटका ने इसको जीता है। रनर अप जो रहा है वो रहा है मेघालय। ओके, यानी कि थर्मन शन सॉरी थर्मन शन मुगरत्नम, याद रखिएगा ये कौन है, ये इंडियन पर्सन, इंडियन ओरिजिन आपको लग रहे होंगे बिल्कुल नाम से। ये सिंगापुर के अभी प्रेसिडेंटल इलेक्शन हुआ, उन्होंने सिंगापुर का प्रेसिडेंटल इलेक्शन जीत लिया है, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। ओके, नेक्स्ट ऑपरेशन दोस्त 2023, ये ऑपरेशन दोस्त किसके लिए है? इंडियन गवर्नमेंट ने मिशन लॉन्च किया था जब टर्की और सीरिया में अर्थक्वेक आया था, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, उनको वहाँ के लोगों को ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के लिए जब 7.8 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक आता है सीरिया और टर्की में, तो इंडियन गवर्नमेंट ने वहाँ हेल्प करने के लिए ऑपरेशन दोस्त जो है वो लॉन्च किया था। ओके, नेक्स्ट है Yeti airlines flight that is six nine one, अभी रिसेंटली इसका एक्सीडेंट हो गया। ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी गई थी, अभी यूपी पीसीएस में पूछ सकते हैं आपसे, फिर से वापस रिपीट कर सकते हैं। ये एयर एयरलाइंस जो फ्लाइट थी, याद रखिए पूछ सकते हैं ये कहाँ की फ्लाइट थी जहाँ पर ये एक्सीडेंट हो गया। ये नेपाल की फ्लाइट थी, काठमांडू से पोखरण जा रही थी और रिसेंटली देख सकते हैं किस तरह इसका एक्सीडेंट हुआ, बड़ा न्यूज़ में भी इंसिडेंट रहा, तो ये आपसे एग्जाम में पूछ सकते हैं। ओके, नेक्स्ट उज्बेकिस्तान के प्रेसिडेंट है, उन्होंने नेशन वाइड रेफरेंडम जीत लिया है। किस बात का रेफरेंडम था कि हम कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट लिखेंगे, वापस लिखेंगे, तो पूछ सकते हैं कौन सी कंट्री का रीराइट कॉन्स्टिट्यूशन लिखा जाएगा, करेक्ट आंसर उज्बेकिस्तान। कमेंट बॉक्स में मुझे उज्बेकिस्तान की कैपिटल क्या है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, नेक्स्ट है डेनमार्क फर्स्ट कंट्री बन गई to import CO2 and bury its under sea. तो पूछ सकते हैं विच कंट्री, कौन सी पहली कंट्री बनी है जो इंपोर्ट करेगी CO2 को और उसको बरी भी करेगी अंडर सी में, वो बनी है डेनमार्क। ओके, और डेनमार्क की कैपिटल क्या है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट डेक्कन यूनिवर्सिटी जो ऑस्ट्रेलिया की यूनिवर्सिटी है, इंपॉर्टेंट इसलिए न्यूज़ में है क्योंकि पहली फॉरेन यूनिवर्सिटी बनी है जो अपना इंटरनेशनल ब्रांच कैंपस जो है, याद रखिए वो इंडिया में ओपन कर रही है गिफ्ट सिटी में, ठीक है, दैट इज एट गांधीनगर में। आपको याद रखना है ये अपना गिफ्ट सिटी में ओपन कर रही है, तो ये पूछ सकते हैं आपसे। चलो कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ गिफ्ट सिटी जो है वो कहाँ पर है, गांधीनगर में कि अहमदाबाद में, ठीक है। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि क्योंकि डेक्कन यूनिवर्सिटी पहली यूनिवर्सिटी जो अपना कैंपस ओपन कर रही है वो कहाँ ओपन कर रही है, दैट इज गिफ्ट सिटी. और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए गिफ्ट सिटी अहमदाबाद में है कि गांधीनगर में। ओके, नेक्स्ट ऑपरेशन कावेरी, जैसे कि मैंने ऑपरेशन अजय बताया, वैसे ऑपरेशन कावेरी है, सूडान में इशू चल रहे थे बिटवीन देयर मिलिट्री, आर्मी और पैरामिलिट्री के बीच में इश्यूज चल रहे थे, तो हमने अपने इंडियंस को वहाँ से इवैक्यूएट किया है और उसका मिशन का नाम रखा है ऑपरेशन कावेरी। ओके, नेक्स्ट है फिनलैंड थर्टी फर्स्ट मेंबर बन गया नाटो का। ओके, और नाटो का हेडक्वार्टर आपको पता होगा ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। अब न्यूज़ में ये भी है क्या इसराइल को भी नाटो ज्वाइन कर लेना चाहिए। अभी इसराइल नाटो का मेंबर नहीं है, आपको पता होना चाहिए, बट फिनलैंड जो है वो नाटो का मेंबर है, थर्टी फर्स्ट मेंबर बना है। ओके, नेक्स्ट टाइटन की बात करते हैं। टाइटन क्या है? एक डीप सी सबमर्सिबल है, सबमर्सिबल है। सबमर्सिबल क्या होता है? सबमरीन नहीं होता है। सबमर्सिबल आप देख सकते हैं यहाँ पर इमेज बनी हुई है, है ना। सबमरीन और सबमर्सिबल में फ़र्क भी होता है। सबमरीन तो देख सकते हैं आप कोस्ट से एकदम लॉन्च होती है, बट सबमर्सिबल क्या होता है, इसको कोई एक शिप लेके जाती है और फिर इसको ड्रॉप करती है, फिर ये जाती है नीचे तक, ओके, और वापस इस शिप के पास आ जाती है। तो सब सबमर्सिबल इस तरह का होता है। डीप सी सबमर्सिबल था, इसका नाम था टाइटन, जिसको ओशन गेट एक्सपीडिशन बनाया था। रिसेंटली इस पर एक्सीडेंट हो गया क्योंकि ये जा रही थी कहाँ पर, आपको पता होगा जहाँ टाइटेनिक का मलबा पड़ा है वहाँ तक ये वहाँ पर लोगों को ले जा रही थी, बट इसका खुद का ही एक्सीडेंट हो गया, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, ओके। नेक्स्ट याद रखिएगा, रीजनल ऑफिस ओपन हुआ है किसका? यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन का, और ये ओपन कहाँ हुआ है? That is at New Delhi, okay. Next बात करते हैं, ओमान ने हिस्ट्री क्रिएट कर दिया क्योंकि पहली फॉरेन गवर्नमेंट बन गई है जिसने अपने आप को प्रमोट करी है थ्रू योगा। तो इंडिया को छोड़ के कौन सी ऐसी कंट्री है जो अपने आप को योगा के थ्रू प्रमोट कर रही है? वो है ओमान, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इंडिया ने लॉन्च किया इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस। पूछ सकते हैं इंटरनेशनल बिग कैट अलायंस क्या है। इंडिया ने लॉन्च किया यहाँ पर इंडिया सेवन बिग कैट्स जैसे कि jaguar, puma, leopard, lion, tiger, cheetah और स्नो लेपर्ड, इन सबको प्रोटेक्ट करने के लिए एक अलायंस इंडिया ने बनाया हुआ है, जिसमें ऐसे नेपाल ने भी इंडिया को सपोर्ट किया है, उन्होंने ज्वाइन किया है, बहुत सी कंट्रीज इस अलायंस को ज्वाइन भी कर रही हैं, ठीक है। नेक्स्ट है New Zealand became the first country to ban plastic product plastic produce bags. तो याद रखिएगा पहली कंट्री कौन बनी है जो प्लास्टिक प्रोड्यूस बैग को बैन करी, तो वो है न्यूजीलैंड, ओके। नेक्स्ट है टर्की के प्रेसिडेंट का इलेक्शन हुआ और उसको जीत लिया, याद रखिएगा अर्डोगन ने। तो ये पूछ सकते हैं क्योंकि न्यूज़ में भी रहते हैं, टर्की के प्रेसिडेंट हैं, है ना। इंडिया से इतना अच्छा रिलेशन नहीं है टर्की के, तो पूछा जा सकता है आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से, ओके। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट रिपब्लिक डे 2023 अभी हुआ, सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे हुआ। अब देखिए सेवेंटी फिफ्थ रिपब्लिक डे जब होगा 2024 में, तो न्यूज़ है कि यूएस के प्रेसिडेंट को हम इंडिया बुलाएंगे। अब देखते हैं ये कब होगा, ये क्या पॉसिबल हो पाता है कि हमने इन्विटेशन तो ऑलरेडी दे दिया है। तो सेवेंटी फोर्थ रिपब्लिक डे था 2023 में, उसका थीम था जन भागीदारी, और जो प्रेसिडेंट थे इजिप्ट इजिप्ट के प्रेसिडेंट थे अब्देल फतेह अल सिसी, इनको बुलाया गया था। अब देखते हैं नेक्स्ट में क्या यूएस के जो बिडेन जो है वो आते हैं कि नहीं आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है गंगा विलास क्रूज। ये याद रखिएगा वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट रिवर क्रूज थी जो कि यूपी से लेके असम तक जा रही थी, जहां यूपी, बिहार, झारखंड, कोलकाता, इवन ढाका, बांग्लादेश होते हुए ये असम तक पहुंची थी। इसका नाम था एमवी गंगा विलास क्रूज, जो कि वाराणसी से स्टार्ट की गई थी, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखना है, ओके। प्राइम मिनिस्टर खुद प्राइम मिनिस्टर ने खुद इसे इनॉग्रेट किया था, मतलब इसे लॉन्च किया था, ओके। नेक्स्ट है प्रोजेक्ट चीता। प्रोजेक्ट चीता क्या है? चीता एक संस्कृत वर्ड है और आपको पता होगा प्रोजेक्ट चीता के अंदर हम चीता को प्रोटेक्ट करने के लिए हमने अभी रिसेंटली अफ्रीका से, अफ्रीका कॉन्टिनेंट से बहुत से चीता इंडिया ला रहे हैं और इंडिया में मध्य प्रदेश में कूनो नेशनल पार्क में इनको रखा गया है। और इवन अभी हम नमीबिया से लाया था अभी हमने चीता, अब हम साउथ अफ्रीका से भी लेके आए हैं। कूनो में बहुत सी डेथ हुई चीता की जब जो आए थे, तो इसलिए हमने अब एक नई उनके लिए होम प्लेस भी ढूंढ ली है, वो भी मध्य प्रदेश में है, वो है गांधी सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो वो भी याद रखना है, गांधी सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो कूनो नेशनल पार्क पे पहले चीता को रखा था, अब जो नए चीता आएंगे उनको हम गांधी सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में रखेंगे, ओके।
नेक्स्ट है मुंबई का चर्च गेट रेलवे स्टेशन, उसका नाम चेंज करके कर दिया गया है C D Deshmukh railway station. तो याद रखिए आरबीआई के फॉर्मर गवर्नर रहे हैं ये। Okay, next operation Karuna 2023, what is this operation Karuna 2023? याद रखिएगा साइक्लोन हिट म्यांमार, ठीक है, अभी साइक्लोन आया था जिसका नाम था साइक्लोन मोचा, ठीक है, जिसका इफेक्ट आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा देखने को मिला था। कहाँ पर, कहाँ पर आया था साइक्लोन? पहले बात बे ऑफ बंगाल में, जिसका इफेक्ट मेनली बांग्लादेश और म्यांमार में देखा गया। म्यांमार में ज़्यादा इफेक्ट हुआ, उसी को प्रोटेक्ट करने के लिए, म्यांमार की हेल्प करने के लिए हमने ऑपरेशन करुणा लॉन्च किया था। To whom, for what, for the cyclone Mocha की वजह से हमने ये लॉन्च किया था। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं, that is Bengaluru became the first Indian city, पहली इंडियन सिटी बन गई है जिसने वर्ल्ड सिटीज कल्चर फोरम को ज्वाइन कर लिया है। पहली इंडियन सिटी है, वैसे तो वर्ल्ड की और भी सिटीज ज्वाइन कर चुकी है, ये वर्ल्ड की अगर देखा है तो फोर्टी फर्स्ट सिटी है, बट इंडियन पहली सिटी इसने इस कल्चर फोरम को ज्वाइन किया है। Okay, next first water metro कहाँ स्टार्ट की गई? कोची में स्टार्ट की गई, that is at Kerala. Okay, next blue blue pansy, याद रखिएगा butterfly of Jammu and Kashmir है, पूछ सकते हैं बटरफ्लाई ऑफ जम्मू कश्मीर का नाम क्या है, तो ब्लू ब्लू पेंसी नाम है। Okay, Shri Heera global convention centre जो कि इंपॉर्टेंट ग्लोबल कन्वेंशन सेंटर है, पीएम ने इनॉग्रेट किया है, वर्चुअली इनॉग्रेट किया आंध्र प्रदेश में। ओके, नेक्स्ट है इंडिया का पहला ऑनलाइन गेमिंग एकेडमी लॉन्च की गई है। ये फर्स्ट ऑनलाइन गेमिंग एकेडमी कहाँ पे लॉन्च की गई है? करेक्ट आंसर मध्य प्रदेश में ये फर्स्ट ऑनलाइन गेमिंग एकेडमी जो है वो लॉन्च की गई है इंडिया की। ओके, सर्ट इन ने अभी रिसेंटली जो साइबर की सिक्योरिटी एजेंसी है उसने रिसेंटली इशू किया है एक रैंसमवेयर के बारे में अलर्ट किया, इसका नाम है अकीरा। तो पूछ सकता है अकीरा क्या है? ये एक रैंसमवेयर है। ओके, लवासा इंडिया का पहला प्राइवेट हिल स्टेशन है जो कि पुणे के पास सिचुएटेड है। ओके, और इसको डार्विन प्लेटफॉर्म इंफ्रास्ट्रक्चर ने 1.8 थाउजेंड करोड़ में परचेज कर लिया, बाय कर लिया है। तो पहला फर्स्ट प्राइवेट हिल स्टेशन है जो सोल्ड हुआ है, जिसका किसने सोल्ड खरीदा है इसे? डार्विन प्लेटफॉर्म इंफ्रास्ट्रक्चर ने। ओके, नेक्स्ट इंडिया का पहला first ever night street racing circuit जो है वो तमिलनाडु गवर्नमेंट ने डेवलप किया, जो कि चेन्नई में डेवलप किया गया है। ओके, नेक्स्ट है नमो 108। What is this Namo 108? Namo 108 एक लोटस की वैरायटी है जिसमें 108 पेटल्स हैं, आपको याद रखना है। इसको डेवलप किया Lucknow based CSIR National Botanical Research Institute ने इसको डेवलप किया है। ओके, नेक्स्ट है इंडिया का first three D printing printed post office है जिसको बैंगलोर में इनॉग्रेट किया गया। तो इंडिया का पहला three D printed post office जिसको इनॉग्रेट किया गया है बेंगलुरु में। ओके, नेक्स्ट इंडिया का पहला under water metro successfully trial हो चुका है और जल्दी ही लागू चालू भी हो जाएगा। और कहाँ पर हो रहा है? हुगली रिवर पे बना हुआ है ये, कोलकाता में। तो पूछ सकते हैं कहाँ पर है, तो करेक्ट आंसर है कोलकाता। कुछ अपॉइंटमेंट्स देख लेते हैं जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ईडीएम बहुत न्यूज में सुनते हैं, ठीक है, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट। ओके, इसके रिसेंटली डायरेक्टर अपॉइंटमेंट का नाम है राहुल नवीन, याद रखिएगा। F T T F T double I that is Film and Television Institute of India, इसके प्रेसिडेंट अपॉइंटमेंट का नाम है आर माधवन। आई थिंक आपने इनकी मूवीज देखी होगी, अगर आपने इनकी कोई मूवीज देखी कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए आर माधवन की आपने कौन सी मूवी देखी है। ओके, नेक्स्ट है जय वर्मा सिन्हा, ये पहली वुमेन चेयरपर्सन बन गई है रेलवे बोर्ड की। तो रेलवे बोर्ड की वो बोर्ड के अभी चेयरमैन कौन है? जय वर्मा सिन्हा, पहली वुमेन भी हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट है।
सीवीसी के हेड बने हैं, सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर बने हैं प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। ओके, रवि सिन्हा जो हैं वो नए चीफ बने हैं रॉ के। रॉ के नए चीफ कौन है? रवि सिन्हा, जो कि आईपीएस ऑफिसर भी हैं। आईपीएस ऑफिसर इनका नाम है रश्मि शुक्ला, ये भी रिसेंटली डीजी अपॉइंट हुई हैं एसएसबी की, सशस्त्र सीमा बल की, याद रखिए डीजी अपॉइंट हुई हैं, ये भी आपको याद रखना है। केरला की आईपीएस ऑफिसर नितिन अग्रवाल, ये बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के डायरेक्टर जनरल अपॉइंट हुए हैं। कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के चेयरपर्सन अपॉइंट हुए, इनका नाम है रवनीत कौर। ओके, नेक्स्ट है मनोज सोनी, अभी यूपीएससी के चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं, इनका नाम भी आपको याद रखना है। ओके, जनार्दन प्रसाद जो है वो डायरेक्टर जनरल अपॉइंट हुए हैं जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के। ओके, नेक्स्ट है अजय बांगा, वर्ल्ड बैंक के हेड अपॉइंट हुए हैं, प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं, यानी कि इंडियन ओरिजिन है इसलिए इंपॉर्टेंट है। सीबीआई के डायरेक्टर अपॉइंट हुए हैं, जिनका नाम है प्रवीण सूद, ये एग्जाम में पूछ सकते हैं। एनडीबी न्यू डेवलपमेंट बैंक, याद रखिए फॉर्मर जो ब्राजील की प्रेसिडेंट थी जिनका नाम था दिलेमा वोना रोसफ, वो अभी recently new development bank NDB bank की क्या अपॉइंट हुई है, दैट इज याद रखना आपको क्या अपॉइंट हुई है, प्रेसिडेंट अपॉइंट हुई है इस बैंक की। Okay, Rakesh Pal director general appoint हुए इंडियन कोस्टल गार्ड के। मनोज यादव, याद रखिएगा मनोज यादव जो है वो डायरेक्टर जनरल अपॉइंट हुए हैं RPF that is railway protection force के। ओके, प्रकाश श्रीवास्तव जो है वो नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल जो है उसके रिसेंटली चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं, ये भी याद रखना है। CGA controller general of accounts उसके एसएस दुबे जो हैं अभी recently controller general of accounts appoint हुए हैं। परमिंदर चोपड़ा जो है वो सीएमडी अपॉइंट हुए हैं किसकी, पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन की अपॉइंट हुई हैं Parminder Kaur, she is the first women जो सीएमडी अपॉइंट हुई हैं पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन की। ओके, यूट्यूब के वीडियो आप देख रहे हैं, यूट्यूब पे इसके सीईओ आपको पता होना चाहिए नील मोहन जो है वो यूट्यूब के सीईओ हैं। नीति आयोग के सीईओ जो हैं बीवी आर सुब्रमण्यम हैं, ये भी रिसेंटली अपॉइंट हुए हैं। ओके, पिछले टेन मंथ्स में अपॉइंटमेंट्स हुई हैं। और भी कुछ अपॉइंटमेंट्स हैं, अगर आप और अपॉइंटमेंट्स देखना चाह रहे हैं तो मैंने एक Lecture बना रखा पूरा अपॉइंटमेंट्स पे, वो आप देख लेना। ये तो जितनी मैंने बताई ये इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, इसको गो थ्रू कर लेना। बट अगर आपको और डिटेल के अपॉइंटमेंट्स देखनी है, ठीक है, तो आप एक बार मेरा Lecture आप देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दे रहा हूँ मैं इसका, तो वहाँ पर जाकर आप और भी अपॉइंटमेंट जितनी भी हुई हैं वो भी आप देख सकते हो पिछले टेन मंथ्स में। ओके, नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट समिट्स जो इस बीच में हुई पिछले टेन मंथ्स में, उनको देख लेते हैं। पहले ये फिफ्टींथ ब्रिक्स समिट 2023 जो कि साउथ अफ्रीका में जोहानसबर्ग में हुई, थीम था ब्रिक्स एंड अफ्रीका। इस समिट में ब्रिक्स में फाइव मेंबर्स हैं, आपको पता होगा, that is Brazil, Russia, India, China and South Africa. But इसमें सिक्स नए मेंबर्स को ऐड कर दिए गए हैं और वो सिक्स नए मेंबर्स एक January 2024 से हो जाएंगे, इफेक्टिव हो जाएंगे, मतलब ग्यारह मेंबर हो जाएंगे ब्रिक्स के। तो सिक्स नए मेंबर्स हैं वो Egypt, Iran, Saudi Arabia, UAE, Ethiopia and Argentina है। तो उनके नाम आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछा सकता है कौन से नए सिक्स मेंबर्स जो है वो ऐड किए गए हैं। नेक्स्ट है वर्ल्ड कॉफी कॉन्फ्रेंस 2023 जो कि कॉन्फ्रेंस हुई है बेंगलुरु में, ठीक है।
जी ट्वेंटी की ग्लोबल फूड रेगुलेटर समिट पूछ सकते हैं कहाँ हुई, फर्स्ट टाइम ये इंडिया में हुई है और न्यू दिल्ली में ये समिट हुई है। ओके, नेक्स्ट है हंड्रेड एंड एट इंडियन साइंस कांग्रेस जो कि नागपुर में हुई, आरटीएम यूनिवर्सिटी में कॉन्फ्रेंस हुई नागपुर में। थीम था science and technology for sustainable development with women empowerment. Okay, next है uh, अभी एससीओ की समिट हुई और ईरान आपको पता होगा अब एससीओ का फुल टाइम मेंबर हो गया है। एससीओ में पहले एट मेंबर्स थे बट ईरान का मेंबर बनते ही एससीओ में हम नाइन मेंबर्स हो गए। एससीओ मतलब शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। और उसके भी रिसेंटली समिट हुई जो कि वर्चुअल मीटिंग हुई थी और इसको होस्ट करा था इंडिया, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और टोटल मेंबर्स इसमें अब नाइन है। नेक्स्ट है फिपिक की समिट हुई, दैट इज थर्ड समिट थी फिपिक की, forum of India Pacific Island cooperation, और ये समिट हुई थी पपू न्यू गिनिया में और प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने खुद ये समिट अटेंड की। Global India artificial intelligence 2023 summit ये अभी दिसंबर में होने वाली है, याद रखिएगा, अक्टूबर लिख दिया मैंने, कट कर देना। दिसंबर में समिट होने वाली है, पहली बार फर्स्ट एवर ग्लोबल इंडिया में ये समिट होने वाली है। तो देखते हैं ये समिट से क्या आउटकम्स आते हैं, दिसंबर में होगी समिट। ओके, नेक्स्ट है फोर्टी सेकेंड और फोर्टी थर्ड एशियन समिट 2023, ये समिट हुई इंडोनेशिया में, ये भी आपको याद रखना है, इस बार की समिट एशियन समिट कहाँ हुई है, इंडोनेशिया में। ओके, अब कुछ रैंकिंग्स देख लेते हैं डिफरेंट डिफरेंट इंडेक्सेस में, जैसे मैंने अभी ग्लोबल हंगर इंडेक्स बताया आपको, और पिछले टेन मंथ्स में कौन कौन से इंडेक्स इंपॉर्टेंट है, जैसे कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 इंडिया की रैंकिंग है 80 और इसको पब्लिश इसको टॉप पोजीशन में है Singapore. Okay, energy transition index 2023 इसको पब्लिश करता है W E F World Economic Forum, India की रैंक है 67, रैंक वन पर है Sweden. International intellectual property index 2023 India की रैंक है फोर्टी सेकेंड, रैंक वन पर है यूएसए, इसको रिलीज करता है US chamber of commerce. Okay, next है वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023, इंडिया की रैंकिंग है 126 out of 146 country, rank one पर है फिनलैंड और लास्ट रैंक जो है इस पर अफगानिस्तान की है, लास्ट रैंक इंपॉर्टेंट नहीं होती है। इसको पब्लिश करता है UN sustainable development solution network. Okay, चलिए नेक्स्ट है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2023, इसको पब्लिश करता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, रैंक वन पर है आइसलैंड, इंडिया की रैंक है 127 out of 146 countries. World press freedom index 2023 इसको पब्लिश करता है रिपोर्टर विदाउट बॉर्डर्स, इंडिया की रैंक है 161 out of 180 countries, rank one पर जो है वो है नॉर्वे। नेक्स्ट है लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 पब्लिश करता है वर्ल्ड बैंक, इंडिया की रैंक है 38 out of 139 countries. Okay, next है आप कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स देख लेते हैं जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है, पिछले 10 मंथ्स में जो अवार्ड्स मिले हैं, जैसे कि सरस्वती सम्मान इन 2022, देखिए ये सम्मान जो है अनाउंस कर दिया गया था, बट अभी अब अक्टूबर में 2023 में आप देखेंगे अवार्ड दिया गया सरस्वती सम्मान 2022 दिया गया तमिल की राइटर शिवा शंकरी जिनको अवार्ड मिला है सरस्वती सम्मान 2022, और ये अवार्ड उनको अपनी बुक सूर्यवंशम के लिए, सूर्यवंशम के लिए अवार्ड दिया गया है। यानी चांसेस पर ज़्यादा है क्योंकि अभी रिसेंटली अवार्ड दिया गया है उनको। ओके, नेक्स्ट है दामोदर मौजो को अवार्ड मिला है फिफ्टी सेवन ज्ञानपीठ अवार्ड, जो लिटरेचर का सबसे बड़ा अवार्ड है, गोवा से बिलोंग करते हैं, गोवन है ये, याद रखिएगा तो पूछ सकते हैं इस बार का ज्ञानपीठ अवार्ड फिफ्टी सेवन ज्ञानपीठ अवार्ड किसको मिला है। नेक्स्ट है दीननाथ मंगेशकर पुरस्कार 2023, ये अवार्ड आशा भोसले जी को मिला है, इस बार का आपको याद रखना है।
International prize in statistics 2023 ये अवार्ड मिला है सी राधाकृष्ण राव, आपको पता होगा बहुत फेमस साइंटिस्ट थे, है ना, बट अब इनकी डेथ हो चुकी है, इंडियन ओरिजिन है बट अब इनकी डेथ हो चुकी है सी आर राव की। ओके, प्राइम मिनिस्टर मोदी को इजिप्ट का हाईएस्ट अवार्ड मिला है, इसका नाम है order of the Nile award. और याद रखिए जब प्राइम मिनिस्टर इजिप्ट गए तो उनको ये अवार्ड मिला, प्लस उन्होंने उस टाइम पे हेल हेलीपोलिस मेमोरियल को भी विजिट किया था, जो कि इंपॉर्टेंट मेमोरियल है, जहाँ पे इंडियन सोल्जर्स वर्ल्ड वॉर में जो जिनकी डेथ हुई थी उनका मेमोरियल बना हुआ है, तो इसको भी उन्होंने विजिट किया था। ओके, नेक्स्ट है गांधी पीस प्राइज 2021, ये अभी रिसेंटली मिला है और ये किसको मिला है? गीता प्रेस को मिला है, जो कि गोरखपुर से बिलोंग करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट जो है प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जो है उनको अवार्ड मिला है, सूरीनेम का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है और ये अवार्ड का नाम है grand order of chain of yellow star. ठीक है, तो आपको याद रखना है ये अवार्ड जो है, ये अवार्ड किसको मिला है? ये अवार्ड मिला है प्रेसिडेंट जो हमारे देश की है द्रौपदी मुर्मू जी, उनको ये अवार्ड मिला है, सूरीनेम का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। ठीक है, और नाम याद रखना है grand order of chain of yellow star. ठीक है, हर अवार्ड पीएम को नहीं मिलता है, ऐसा याद मत कर लेना। ठीक है, नेक्स्ट है फ्रांस का हाईएस्ट अवार्ड जो है, जिस जो प्राइम मिनिस्टर मोदी को मिला, वो उस टाइम पर फ्रांस का बैस्टिल डे परेड को भी उन्होंने अटेंड किया था, उनको वहाँ पर एज अ चीफ गेस्ट बुलाया गया था। और फ्रांस के अवार्ड का नाम है grand cross of legion of honour award, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को मिला है। रमन मैग्सेसे अवार्ड 2023 जो सिक्सटी फिफ्थ अनाउंस हुआ, ये इंपॉर्टेंट अवार्ड है, ये एशिया का नोबेल प्राइज भी कहा जाता है इसको, और ये चार लोग को मिला, बट इंडिया के किसको मिला है? डॉक्टर रवि कनन जो है वो इंडिया से बिलोंग करते हैं, उनको ये रैमसे मैग्सेसे अवार्ड इस बार का मिला है। ओके, मोदी जी को, हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी, उनको लोकमान्य तिलक नेशनल अवार्ड मिला है, जो कि पुणे बेस्ड अवार्ड है, सॉरी पुणे में मिला है ये अवार्ड, महाराष्ट्र में। ओके, नेक्स्ट है नरेंद्र मोदी जी को पपुआ न्यू गिनिया और फिजी दोनों कंट्री का हाईएस्ट अवार्ड भी दिया गया है। ओके, नेक्स्ट है ग्रीस का grand cross of the order of honour award, जो कि ग्रीस का अवार्ड है, और ये पहली बार किसी प्राइम मिनिस्टर को अवार्ड मिला है, इंडियन प्राइम मिनिस्टर को ये अवार्ड मिला है, और ये प्राइम मिनिस्टर बने नरेंद्र मोदी जिनको ये अवार्ड दिया गया है। Okay, next wild life conservation award 2023 ये मिला है आलिया मिर को, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी आलिया मिर, जिनको वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन अवार्ड 2023 जो है वो दिया गया है। मिस इंडिया 2023 बनी है कौन? राजस्थान की Nandini Gupta, Miss India 2023। Okay, Oscar award की बात करूं, जिसको आप एकेडमी अवार्ड्स भी कहते हैं, नाइन्टी फिफ्थ एकेडमी अवार्ड्स, इस बार का 2023 में दो अवार्ड जो है इंडिया को मिला है। कौन कौन सा? Best original song at Oscar 2023 जो कि नाटू नाटू को मिला है, जो कि आपको पता होगा किस मूवी का है, आर आर आर. ओके, और इस मूवी के, इस गाने के कंपोजर जो थे वो थे एम एम कीरवानी, लिरिक्स लिखे थे चंद्र बोस ने। ओके, और दूसरा अवार्ड जो ऑस्कर इंडिया को मिला है इस बार 2023 में वो है ऑस्कर विनिंग शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री, और वो मिला है किस डॉक्यूमेंट्री को? Elephant whispers. Okay, आगे बढ़े तो अब अब अवार्ड्स इतने जो इंपॉर्टेंट थे टेन मंथ्स में मैंने बता दिया, बट अगर आप अवार्ड्स को और डिटेल में देखना चाहते हैं, और भी बहुत से अवार्ड्स मिले हैं उनको भी डिस्कस करना चाहते हैं, तो मैंने पूरा अवार्ड्स जो है ना अभी तक का जितने मिले वो एक सिंगल Lecture मैंने बना दिया है, ठीक है। आप चाहो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ और वो अवार्ड्स का वीडियो आप वहाँ पर देख सकते हो, तो आपको और अवार्ड्स भी मिल जाएंगे। अब आप कहेंगे सर एक अवार्ड तो आप भूल गए, वो है Nobel Prize, जो कि इस बार 2023 में एग्जाम में डन है, जो आना है बिल्कुल डन है। तो क्या वो मैं डिस्कस नहीं करूंगा? यार मैंने Nobel Prize 2023 में ना एक डिटेल वीडियो बनाया है, ठीक है, आप उसको यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ। और Nobel Prize अलग अलग कैटेगरी में मिलता है, चाहे वो मेडिसिन हो, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, लिटरेचर हो, पीस हो, इकोनॉमिक्स हो, इन सब में किस किस को मिला है, किस लिए मिला है, इनके नाम कैसे याद करने के लिए कोई ट्रिक है क्या, इसमें पूरा कंप्लीट वीडियो बना दिया है मैं Nobel Prize पर। डन मानो इस पर क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है। आपको करना क्या है, आप जाइए लिंक पर और जाके Nobel Prize का भी वीडियो देख लेना, क्योंकि अवार्ड्स में Nobel Prize पर डन है क्वेश्चन आए, बाकी अवार्ड्स पूछे ना पूछे Nobel Prize पर तो आएगा ही। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। अब आप कहेंगे सर ऑस्कर अवार्ड में सिर्फ आपने दो ही अवार्ड बताए हमारे जो इंडिया को मिले, और भी तो मिले होंगे। तो अगर आप और भी ऑस्कर अवार्ड के वीडियो देखना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, मैंने ऑस्कर के भी सारे अवार्ड्स का वीडियो बना रखा है, ठीक है। ऐसे ही आपको पता होगा रिसेंटली नेशनल फिल्म अवार्ड मिले, अनाउंस हुए थे लास्ट टाइम, और अभी रिसेंटली आप देखो अक्टूबर मंथ में ये अवार्ड्स दिए भी गए, ठीक है। आलिया भट्ट को आपने देखा होगा, रणबीर कपूर उसका वीडियो बना रहा है, बहुत न्यूज़ में भी रही ये चीज़ें। तो 69th national film award जो है, याद रखिएगा, ये सारे अवार्ड किस किस को मिले हैं, ठीक है, किस मूवी के लिए मिला है, ऐसे बेस्ट फीचर में रॉकेटरी रही है, ऐसे किस मूवी को क्या क्या मिला है, इसका भी मैंने डिटेल वीडियो, क्योंकि ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है ना, नेश याद रखिए नेशनल फिल्म अवार्ड, तो ये मैंने अलग से पूरा बना रखा है। आप चाहें तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, क्योंकि दोनों अवार्ड्स मेरे को लगते हैं बड़े हैं, इनका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरा अवेलेबल है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आपको पता होगा अभी रिसेंटली नाइनटीन्थ Asian Games 2023 हुए। ये Asian Games आपको पता होगा चाइना में हुए थे, हांगझू में। और इंडिया की जो मेडल टैली में थी, इंडिया फोर्थ नंबर पर रहा, रैंक वन पे चाइना है, इंडिया फोर्थ नंबर पर रहा, 28 gold, 38 silver, 41 bronze. India के टोटल 107 मेडल्स थे। अब इंडिया में किस किस ने मेडल जीते, क्या क्या इंपॉर्टेंट इवेंट रहा, कौन फ्लैग बियरर रहा, कौन क्लोजिंग सेरेमनी का फ्लैग बियरर रहा, बहुत सी इंपॉर्टेंट चीज़ें Asian Games के बारे में। अगला Asian Games कहाँ होने वाला है, ठीक है, ये सारी चीज़ें, ठीक है, आप देखेंगे। अगला आपको पता होगा जापान में होने वाला है एशिया गेम्स 2026 में। ये सारी डिटेल्स, पूरा डिटेल Asian Games का मैंने वीडियो बना रखा है, तो लिंक में मैं डाल दे रहा हूँ इस वीडियो को, जाके Asian Games का भी वीडियो देख लेना, क्योंकि पिछले टेन मंथ्स में स्पोर्ट्स में इससे भी क्वेश्चन डन है जो आएगा, इसलिए मैंने डिटेल वीडियो इसका बना रखा है, ठीक है। आगे मैं बात करता हूँ Books & Authors के, इतनी सारी बुक्स हैं, कैसे याद करना है सर टेन मंथ्स में, क्या कोई Books & Authors का भी वीडियो है आपका? बिल्कुल है। अब कुछ लोग कमेंट कहेंगे सर यहीं पे ही सारे बता दो ना, एक ही Lecture में यहीं पे सब लिख डालो। यार अगर मैं इतना बड़ा कहूँगा ना ये Lecture दो ढाई घंटे का चला जाएगा। मेरा काम क्या है, मेरा काम है कम टाइम पे आपको सारी चीज़ देना जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, जिसका मैं हर आपको बताऊँ, मैं करंट हमेशा अपडेट करता हूँ। तो आप जाके करना क्या, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके इस वीडियो को भी देख लेना है, जिससे आपकी पूरी 10 मंथ्स की Current Affairs हो जाए। तो Books & Authors का भी वीडियो मैंने बना दिया, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगा, ठीक है। जैसे कि एक मैं आपको बता भी देता हूँ, जैसे कि इंटरनेशनल बुकर प्राइज 2023 किस बुक के लिए मिला है? टाइम शेल्टर के लिए। किसको मिला है? जॉर्ज गॉस्पेदिनोव जो है उनको मिला है। तो ऐसे करके सारे बुक्स ऑथर्स जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। ओके, नेक्स्ट, अभी आपने देखा मैंने रिसेंट GI Tags आपको बताया, ठीक है, और भी GI Tags हैं जो पुराने हैं, अभी जो रिसेंट मिले तो मैंने बता दिए GI टैग, और भी GI टैग जितने भी ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जाकर लेटेस्ट GI टैग का भी वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। Next important government schemes, government schemes तो बहुत इंपॉर्टेंट है सर, आप बताइए। तो आप देखते हो मैं हमेशा वीडियो बनाता रहता हूँ, बट मैंने कंबाइन सेंट्रल गवर्नमेंट की जितनी भी स्कीम्स है उसका एक वीडियो बना दिया है, आप जाकर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो को देख लेंगे तो सारी सेंट्रल स्कीम्स भी आपकी कवर हो जाएंगी, ठीक है। नेक्स्ट डिफेंस की बात करें तो Military Exercises सर बड़ी इंपॉर्टेंट है Military Exercises. तो मिलिट्री एक्सरसाइज का मैंने एक वीडियो बना रखा है जहाँ पे जितनी भी मिलिट्री एक्सरसाइज हो, ठीक है, जैसे कि जिमेक्स आप देख सकते हैं विशाखापट्टनम में एक्सरसाइज हुई है इंडिया और जापान के बीच में, ऐसे जितनी भी एक्सरसाइज है उनका वीडियो भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मैं डाले दे रहा हूँ, ठीक है। नेक्स्ट आपको पता होगा एक साइंस का बहुत इंपॉर्टेंट मिशन लॉन्च हुआ था Chandrayaan 3, जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट था, और आपको पता होगा चंद्रयान में हमने लैंड भी कर दिया था कब, 23 अगस्त को। इसलिए 23 अगस्त को हमने नेशनल स्पेस डे डिक्लेयर किया, ओके। और इवन जहां पर Chandrayaan 3 लैंड किया था उस पॉइंट को रखा गया शिव शक्ति पॉइंट। Chandrayaan 2 लैंड नहीं कर पाया था बट उस पॉइंट को हमने नाम क्या रखा था, तिरंगा पॉइंट, ठीक है। तो बाकी चंद्रयान से रिगार्डिंग सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन, ठीक है, आप चाहें तो मेरे Lecture जो है चंद्रयान में मैंने डिटेल वीडियो बनाया, प्लस मैंने चंद्रयान पे तो एमसीक्यू भी बना रखे हैं, तो आप चाहें तो उस Lecture को देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ऐसे एक मिशन है स्पेस का, साइंस का, Aditya L1, इसका ही मैंने एक डिटेल वीडियो बना रखा है Aditya L1 का, वो भी आप जाकर देख सकते हो। इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स, बहुत इंपॉर्टेंट होता है फेस्टिवल्स 10 मंथ्स में कौन कौन से हुए वो भी मैंने एक डिटेल वीडियो बना रखा है। सारे इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स जितने भी हुए हैं वो आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब डाल दूंगा मैं, वो भी आप देख सकते हो, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट डेज की बात करते हैं, जैसे इंपॉर्टेंट डेज होते हैं उनकी थीम्स होती है, उनको कहाँ से डिस्कस करें। तो चलिए मैं अभी एक एग्जांपल आपको अक्टूबर मंथ में जितने भी इंपॉर्टेंट डेज और थीम है वो बता देता हूँ कैसे डिस्कस करते हैं। देखिए सबसे पहले international day of non violence 2023 जो कि हम सेलिब्रेट करते हैं गांधी जयंती के दिन सेकेंड अक्टूबर को, इसी कोई स्पेशल थीम नहीं थी, okay. World nature day third October को सेलिब्रेट करते हैं, थीम थी फॉरेस्ट एंड लाइवलीहुड। सीधा क्वेश्चन आएगा, थीम क्या थी, आंसर होगा forest and livelihood, okay. World animal welfare day 2023 fourth October को सेलिब्रेट करते हैं, थीम थी ग्रेट और स्मॉल लव देम ऑल, ठीक है, इस बार की थीम थी। World teachers day, national teachers day नहीं, नेशनल टीचर्स डे तो हम फिफ्थ सितंबर को मनाते हैं, वर्ल्ड टीचर्स डे फिफ्थ अक्टूबर को, थीम थी the teachers we need for the education we want, याद रखिएगा the teachers we need for the education we want, ये थी इस बार की थीम, ओके। नेक्स्ट है नेशनल डॉल्फिन डे, इंपॉर्टेंट है, डॉल्फिन आपको पता होगा अभी उत्तर प्रदेश का एक्वेटिक एनिमल भी बना है, फिफ्थ अक्टूबर को सेलिब्रेट करते हैं।
National air force day celebrate करते हैं एट अक्टूबर को। थीम थी air power beyond boundaries. Okay, और आपको बताओ इस इस बार एयरफोर्स डे में हमने नाइन्टी फर्स्ट फाउंडेशन डे था इंडियन एयरफोर्स का, हमने नया फ्लैग जो है वो आपको याद रखना है, ये इनॉग्रेट किया, देख सकते हैं new flag for what, that is Indian navy. Okay, तो air sorry Indian air force, जिसका एयरफोर्स डे के दिन हमने नया फ्लैग भी लॉन्च किया है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट है world mental health day tenth October को सेलिब्रेट करते हैं। थीम थी mental health is a universal human right. Global manufacturing practice day important है, इंडियन गवर्नमेंट ने कोलैबोरेट किया इंडियन ड्रग्स और मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन के साथ और डिसाइड किया कि हम good manufacturing practice day celebrate करेंगे कब, टेंथ अक्टूबर को, ठीक है। नेक्स्ट है international day of the girl child, ठीक है, जो कि इलेवेंथ अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है। थीम थी इन्वेस्ट इन गर्ल्स राइट्स, ठीक है, ये इस बार की थीम थी इन्वेस्ट इन गर्ल्स राइट्स, यही सिर्फ पूछा जाएगा, आगे की लाइन नहीं पूछी जाएगी, invest in girls rights. Okay, world students day, अरे स्टूडेंट्स वीडियो देख रहे हो तो पता होना चाहिए वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे कब बनाते हैं, ये बनाते हैं हम फिफ्टींथ अक्टूबर को। इस बार की थीम थी फेल, फेल मतलब फर्स्ट अटेम्प्ट इन लर्निंग, और क्यों बनाते हैं आपको पता होना चाहिए, जो इलेवेंथ प्रेसिडेंट थे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, ठीक है, उनके नाम पर हम उनको ऑनर करने के लिए वर्ल्ड स्टूडेंट्स डे हम सेलिब्रेट करते हैं। Okay, world food day sixteen October को सेलिब्रेट करते हैं। थीम थी water is life, water is food, save no one behind, ठीक है, इस sorry leave no one behind, okay save बोल दिया मैंने, लीव नो वन बिहाइंड इस बार की थीम थी। ओके, और आप कहेंगे सर बाकी ये तो आपने सिर्फ अक्टूबर की बताई, जनवरी से सितंबर तक की इंपॉर्टेंट थीम्स और डे का क्या होगा, तो उसके लिए अगर आप देखेंगे तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, मैंने सारे इंपॉर्टेंट डेज और थीम जो हैं वो भी ऑलरेडी कवर कर दिया, वो भी वीडियो आप देख सकते हो। ओके, अब उसका कहेंगे सर इस मंथ में, इस टेन मंथ में बजट आया था फरवरी में, इकोनॉमिक सर्वे आया था, उसका वीडियो, क्योंकि बजट हमने सुना है इकोनॉमिक्स से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे बैंकिंग हो कोई भी एग्जाम में पूछा जाता है, और बजट पता होना चाहिए, तो बजट का पूरा डिटेल वीडियो मैंने बना रखा है, जाकर बजट का वीडियो देख लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इवन इकोनॉमिक सर्वे का भी बना रखा है, दोनों वीडियो देख लेना, इसके बाद आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो ये थी मेरी पूरी Current Affairs जो मैंने पिछले टेन मंथ्स की Current Affairs से एक सिंगल लेक्चर में करा दी। अब लोगों के दिमाग में क्वेरी जो आने वाली है, क्या सर इसको पढ़ के मैं एग्जाम देने चला जाऊं? बिल्कुल जा सकते हो, अगर आपने Current Affairs पिछले टेन मंथ्स में नहीं पढ़ी है तो ये लेक्चर आपके लिए सफिशिएंट होगा, एग्जाम अगर बहुत पास है तो। अगर टाइम है कि जितने मैंने बोले हैं डिस्क्रिप्शन उनको ज़रूर देख लेना यार, क्योंकि वो भी इंपॉर्टेंट है। नोबेल प्राइज़ वगैरह मैंने आपको बताया, वो एग्जाम में ज़रूर आएगा, उसको ज़रूर गो थ्रू कर लेना, ठीक है। ये इनिशिएटिव आपको अच्छा लगा होगा, मैंने टेन मंथ्स की काइंड ऑफ एक सिंगल लेक्चर में कम टाइम पे कवर की है। अगर आपको ये इनिशिएटिव अच्छा लगा और आप हमारे इनिशिएटिव से कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, याद रखिएगा ये कंट्रीब्यूशन जो है वो आप हमारे चैनल की ग्रोथ के लिए कर सकते हैं। If you want to contribute, ये हमारा क्यूआर कोड है, फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम नंबर भी मेंशन है। अगर आप कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, याद रखिएगा।
मैं फिर से बता दूं, ये वॉलंटरली है, नहीं भी करोगे वीडियो को लाइक शेयर भी कर सकते हो, केपेबल होगे तो कंट्रीब्यूट कर सकते हो, जितना भी आप कंट्रीब्यूट कर सकते हो अगर आपको ये Lecture हेल्पफुल रहा हो तो। अब मैं आपके लिए बात करना चाहूँगा, अगर आपने Current Affairs के पूरे टेन मंथ्स कर लिए हैं, अब आपका एग्जाम है, ठीक है, जैसे mppsc का भी एग्जाम है, वेस्ट बंगाल पीसीएस है, नॉर्थ ईस्ट के बहुत सारे पीसीएस एग्जाम्स हैं, तो अब आप सोचोगे तो सब्जेक्ट से क्या करें हम, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, ये सब सब्जेक्ट्स हमें बहुत परेशान कर रहे हैं, हमारे पास एक स्टैगनेंट सोर्स नहीं है पढ़ने का। तो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा अपने अपडेटेड Handwritten Notes, याद रखिएगा, चाहे वो स्टैटिक जीके के हों, ठीक है, आप ज्योग्राफी के हों, पॉलिटी के हों, ये सारे जो है मैं बता दूं Handwritten Notes हैं। क्या है? Handwritten, मतलब जो एग्जाम के लिए होता है ना वही चीज़ इसमें लिखी होती है, मोटी मोटी बुक्स नहीं है। ये एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत पतले लेवल की, और मतलब पतला लेवल कहने का मतलब याद रखिएगा कि क्रिस्पी नोट्स हैं, ठीक है, इस पर आप पढ़ के आप एग्जाम को ईजिली क्रैक कर सकते हो, ठीक है। देख सकते हैं मिडाइवल हिस्ट्री है, ऐसे करके कितनी बुकलेट्स आप सोच रहे होंगे, 14 बुकलेट्स हैं। कितनी हैं? 14। चाहे वो आर्ट एंड कल्चर हो, मॉडर्न हिस्ट्री हो, सारी प्रॉपरली कवर की गई हैं। इसमें आपके लिए एग्जाम क्रैक करना आसान हो। साइंस की भी स्पेशली आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो सब मिलेगी। आप कहेंगे सर इनको ऑर्डर कैसे करें सारी 14 बुकलेट्स को, क्या इसका सैंपल देख सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल देख सकते हो। अगर आपको ऑर्डर करना है तो मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया है, सीधे उस पर कॉल करो या व्हाट्सएप कर दो, मैं आपको इसकी डिटेल्स इन नोट्स की आपको प्रोवाइड कर दूंगा। ये नोट्स आपके घर तक भी पहुँच सकते हैं। टाइम कम है तो आप सॉफ्ट कॉपी भी ऑर्डर करा सकते हो, ठीक है। कुछ लिमिटेड ऑर्डर कराना है वो भी करा सकते हो। क्या व्हाट्सएप को छोड़ के और कोई भी सोल्यूशन है? बिल्कुल सोल्यूशन, आप मेरे एप्लीकेशन देवाशीष क्लासेस को डाउनलोड कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एप्लीकेशन से जाकर भी आप नोट्स को बाय कर सकते हो। अगर आप एप्लीकेशन से नोट्स बाय करते हो तो आपको क्लासेस भी, याद रखिए, इन, इन नोट्स के साथ क्लासेस भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है। सिर्फ नोट्स चाहिए तो व्हाट्सएप करो, क्लासेस भी चाहिए तो एप्लीकेशन से आप डायरेक्टली बाय कर सकते हो, ठीक है। नोट्स आपको विद इन फाइव डेज आपके घर में पहुंच जाएंगे। अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपको पता होगा एग्जाम आने वाला है, उसके लिए प्री मेंस का स्ट्रैटेजी चाहिए, प्रॉपर गाइडेंस के थ्रू पढ़ना है, तो एक बार आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, वहां पर हम आपको सारी क्लासेस प्रोवाइड करेंगे, एग्जाम पर्सपेक्टिव से हम आपकी सारी हेल्प करेंगे एग्जाम को क्रैक करने के लिए। उसके लिए ऐप को ज़रूर डाउनलोड करो, ओके। यहाँ पर मेरा वीडियो जो है वो कंप्लीट होता है, बहुत मेहनत से इस पीपीटी को बनाया गया है, तो आई होप अगर आप कुछ कर नहीं सकते, हेल्प नहीं कर सकते, तो वीडियो को एटलीस्ट लाइक तो ज़रूर कर सकते हो अगर इतनी मेहनत आपको पसंद आई हो। इसका PDF अगर आप इसको वीडियो को लाइक करेंगे, वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर करेंगे, अच्छे व्यूज़ आएंगे, तो ऑफकोर्स इसका PDF जो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ। PDF लेके आप एंड में जाकर रिवाइज करके एग्जाम में जा सकते हो और मार्क्स स्कोर कर सकते हो, कोई भी एग्जाम आपका हो, ठीक है। करना क्या है, मैं फिर से बता रहा हूँ आपको करना क्या है, इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना है और टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन कर जाइए, वहाँ पर आपको PDF मिल जाएगा। आप सोचोगे सर प्रीवियस Lectures जो आपने बोले इतने सारे उसकी भी PDF मिलेगी, बिल्कुल आपको टेलीग्राम ग्रुप पे सारी PDF अवेलेबल रहेंगी, ओके। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। So please do like our video, please channel को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you everyone, और प्लीज हो सके तो इस वीडियो को जितनी आगे हो सके शेयर जरूर कर दें और कमेंट करिए। अगर आपको कोई डाउट क्वेरी वो भी आप कमेंट कर सकते हो, जो मैंने क्वेश्चंस पूछा है उनको भी कमेंट करें। थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।